नमस्कार मैं हूं रिंकी बाश्पे और आप देख रहे हैं जगाथ निवस्टानिफॉर्ट बड़ी ख़वर आही है मानख के बिपरीद बन रहा प्रटोल पंप के बीरोध में सडक पर उत्रे ग्रामीड ने इट भट्टों के बगल में बनाया बताया मानक के बिपरेत प्रोटोल पंप निर्मार को मानक के बीपरीद बदाते हुए जमकर काटा हंगावां बीरोध प्र प्रटोल पंप पर कभी भी हो सकता है बड़ा हाथसा करीब 200-300 से परिवार के साथ जो पर जुगियों में रहते हैं मज़ूर के लोग प्रटोल पंप पर रोक ना लगने पर प्रटोल पंप का है पुरा मामला आगरा जटपुरा लोहा मंदी से क्राइम रेपोर्टर असला मली की खास रेपोर्ट जगन्यूस 24 जो बहुत ही मतलब गलत है प्रसासनक आंग मुदे हुए है विशेसकर जिले के अधिकारी है बहुतों बिके हुए है कहीं भी कोई भी सुन कर सकते उच्चे धिकारियों से मांदी मुकमंती चीजिश से सकाह्यत की गई टी डीयम साब से शकायत की गई ती लेकिन उसका जो वो आया सब्सक्राइब कोई संतुष्ट जवाब नहीं है और ना ही कोई मिलने की उम्मीद है क्योंकि प्रशाजन चंद पैसों में और जिंदगी के लोगा क्लवाल कर रहा है अगर कोई नहीं गया तो यह लोग जाम लगाएंगे क्या करेंगे यह बिजार में दूरें इस यहां पर दस ताल से में यहां काम कर रहा हूं और अभी कुछ दिन पहले यहां पर नई प्रेट्र पंप की सुरॉत हो रही है जो की 15 मीटर दूर है पट्टे से अब बट्टे मे तो बट्टे में तो आज का काम रहता है आग का काम रहता है अगर आग लगी रात में आग लगी बताई तो हम जीवी बच्ची लेके कहां जाएंगे क्या करेंगे इसका जिम्मेदार कौन है इसलिए मेरी गुजारे से प्रिसासन अतकारी से किस पर रोक लगाएं और हमारा कितने बढ़ती हैं, जो पर बॉलकुल नजदी-नजदी के आप लूगों के क्या माँना चाहते हैं अब लोग लोग का करकी इसको इस पर रोक लगाई जाये और अगर इस पर रोक नहीं लगी तो इसके जिम्मेदार कौन होगा बताईए अग लगी उस समय ना तो फार्वेकर आएगी ना कोई आएगा बताएगी तो हमाज जोगा गया साथ परवार साहित रहते हैं पूरे बच्चे परवार साहित रहते हैं हमारे और सोदोसो परवार है यह मैं अखेला नहीं हुए यह लोगों सब भीड भी दिख रहे हैं आपको इस सोदोसो परवार रहते हुए आपके कुछ लोग अभी यह घर गए हैं